हेलो एवरीवन, मेरा नाम है सीए sahil ग्रोवर और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel CA Knowledge Portal. Guys, मैं आपके साथ अब आज लेके आया हूं अपना लेक्चर 2 question bank series का। हमने लास्ट क्लास में that is lecture 1 of question bank series में एक answer लिखने का पैटर्न सीखा था, specifically case law based question का, जहां हमने उस हमने बताया, मैंने आपको बताया था कि वो पैटर्न यूज किया जा सकता है उन केसेस में जहां आपको answer परफेक्टली आता है, यानी कि सेक्शन नंबर क्लियरली आपको पता है, केस law आपको प्रॉपरली पता है, आपको प्रॉपरली कंक्लूजन पर आना आता है। उस वीडियो के बाद मेरे पास कुछ स्टूडेंट्स के कुछ छोटे-छोटे डाउट आए। पहला डाउट तो मेरे पास स्टूडेंट्स का आया कि सर जो आपने हमें पैटर्न सिखाया था answer लिखने का, मैं आपको पहले पैटर्न दिखा देता हूं। हमने कुछ इस तरह का पैटर्न देखा था जहां हमने चार अलग-अलग पैराग्राफ्स में अपने आंसर्स को डिवाइड कर लिया था। पहला पैराग्राफ में मैंने आपको बताया था कि आप लिखेंगे सेक्शन एप्लीकेबल, फिर आप लिखेंगे लीगल प्रोविजंस, फिर आप लिखेंगे facts of the case and analysis, and last में आप बात करेंगे कंक्लूजन के बारे में। तो बच्चों ने कहा कि ठीक है सर, हमें answer लिखना, तो ब्रॉडली आ गया कि अच्छा इस तरह से लिखना होता है, कि एक तरीका ये होता है। क्या इसकी लेंथ कम ज्यादा हो सकती है? क्या ये हमें हर जगह लिखना पड़ेगा? यानी कि क्वेश्चन 3 मार्क्स का हो तब भी इतना लिखना है, 4 मार्क्स का हो तब भी इतना लिखना है, 6 मार्क्स का हो तब भी इतना लिखना है। The answer is yes. बेटा केस law में आप लंबा चौड़ा answer की लेंथ पे डिफरेंशिएट नहीं कर सकते। क्या करेंगे आप? कंटेंट खा जाएंगे answer का, ऐसा नहीं हो सकता। तो आपको प्रैक्टिकली अगर 3 नंबर का आएगा तो भी इतना लिखना पड़ेगा, अगर 4 नंबर का आ जाता है तो भी ये चारों पैराग्राफ लिखने पड़ेंगे, इस तरह से एक्सप्लेन करने पड़ेंगे, और अगर 6 मार्क्स का आ जाता है तो भी आपको इतना लिखना पड़ेगा। हाँ, जो आपका फैक्ट्स वाला पार्ट होता है वहां थोड़ा सा कंटेंट में कम ज्यादा किया जा सकता है। वो धीरे धीरे आने वाली क्लासेस में आपको बताऊंगा कि फैक्ट्स वाले पैराग्राफ को थोड़ा सा छोटा कैसे करें, कम से कम भाषा के अंदर उसको एक्सप्लेन कैसे किया जाए, क्योंकि प्रैक्टिकली अगर आप समझेंगे तो बेटा फैक्ट्स वाले पैराग्राफ के जनरली मार्क्स नहीं होते पेपर के अंदर। वो आपको एक तरह से एक मान के चलिए कि फ्री की सेवा करनी पड़ रही होती है कि फैक्ट्स तो बताने पड़ेंगे। हाँ, जो मेनली मार्क्स होते हैं वो प्रोविजंस ऑफ law और कंक्लूजन का होता है, तो वहां कोई कमी नहीं की जा सकती answer में। फैक्ट्स में थोड़ा बहुत एडजस्ट किया जा सकता है, लेकिन फिलहाल अभी मैं आपको उस पॉइंट ऑफ व्यू पॉइंट पे नहीं ले जा रहा कि छोटा कैसे किया जाए। पहले प्रॉपर पैटर्न लिख दे, सीख लेते हैं answer लिखने का, फिर धीरे धीरे उसके अंदर की उसके साइज को कैसे वेरी किया जाएगा वो सीखेंगे। तो पहला डाउट मैंने क्लियर किया। सेकंड डाउट जो मेरे पास आया वो ये था कि सर जो कंक्लूजन है, क्या ये कंक्लूजन हमेशा लास्ट में लिखना होता है कि नहीं? तो हमारे कुछ टीचर्स हैं जो खासकर ग्रेजुएशन वगैरह में हम पढ़ा रहे हैं, उन्होंने बोला है कि कंक्लूजन स्टार्टिंग में लिखना होता है। बेटा ये एक सेट ऑफ ओपिनियन है कि कंक्लूजन स्टार्टिंग में लिख दिया जाए। जैसे कि आप अगर हम इसी क्वेश्चन में देखें तो बच्चा मेरे से पूछ रहा था कि सर क्या मैं इस क्वेश्चन को ऐसे शुरू कर सकता हूँ? Yes, in the given case AVS Private Limited is a subsidiary of TSR Private Limited because of the following reasons. मैं नीचे सारे एक्सप्लेन कर दूंगा। हाँ कर सकते हैं ऐसा, लेकिन जनरली बेटा जो एक्सेप्टेड नॉर्म है जहां 80-90% टीचर एग्री करेंगे वो ये नॉर्म है कि जनरली कंक्लूजन इस तरह से दिया जाता है, जो answer है वो शुरू किया जाता है लीगल प्रोविजंस के साथ, एप्लीकेबल सेक्शंस के साथ, as per section this, in accordance with section this, इस तरह से शुरू किया जाता है और लास्ट में आप जनरली कंक्लूजन के ऊपर आते हैं। तो आप इसी पैटर्न पे स्टिक करें, ये ज्यादा एक्सेप्टेबल पैटर्न है answer लिखने का। दोनों डाउट क्लियर हुए।
थर्ड जो मेरे पास डाउट आया वो बहुत ज्यादा आया बच्चों का, पता नहीं शायद मैं क्लियर नहीं कर पाया लास्ट क्लास में। बच्चे मेरे से पूछ रहे हैं कि सर जो ये आप क्वेश्चंस करा रहे हो ये बुक तो हमें मिली नहीं। गाइस मैंने कब बोला है ये बुक आपके पास होगी, ये मेरी खुद की बनाई हुई बुक है, ये मेरे जो स्टूडेंट्स हैं उनको दी गई है, कुछ स्टूडेंट्स ने परचेज की हुई है उनके पास होगी, ये इंस्टीट्यूट का मटेरियल नहीं है। तो प्लीज ये डाउट बार बार कमेंट सेक्शन में डालना बंद कर दीजिए कि सर हमें ये question bank मिला ही नहीं, इसके लिए क्या करें। दिस इज हमारा अपना AVJ Academy का इश्यू किया हुआ question bank. आप चाहें वॉलंटरली, आपकी इच्छा हो तो आप ये question bank परचेज कर सकते हैं। मैं कोई कंपल्शन नहीं कर रहा हूं उसको परचेज करने की। हाँ, ये डाउट क्लियर कर रहा हूं कि जो ये question bank है ये इंस्टीट्यूट का इश्यू किया हुआ नहीं है, मैंने खुद कंपाइल किया है। इंस्टीट्यूट के सारे आज तक आए हुए model test paper, RTPs, previous year questions को प्रॉपर पैटर्न में दिया है। जो मेरे खुद के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने मेरे से पढ़ा हुआ है उनके पास ये question bank होगा ही। कुछ स्टूडेंट्स हमसे ये टाइम टू टाइम परचेज भी करते रहते हैं तो उनके पास भी होगा। आप भी चाहें तो मैं नीचे लिंक डाल दूंगा इसका परचेज का, आप वहां से इसको परचेज कर सकते हैं। तो ब्रॉडली जो मेरे पास लास्ट वीडियो में डाउट्स आए थे मैंने सारे इसके अंदर क्लियर कर लिए। आइए आज आगे बढ़ते हैं। आज मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं एक ऐसा सिनेरियो जहां पर हम एक, एक ऐसी केस law डिस्कस करेंगे जिसके अंदर सेक्शन लिखना ही नहीं होता, या ये कह लीजिए सेक्शन होता ही नहीं है, लेकिन केस law होते हैं, या, या जो केस स्टडीज हैं केस law होते हैं, उनका जजमेंट्स का नाम होता है वो होता है। अगर हम टाइप 1 की बात करें जो हमने लास्ट क्लास में देखा था, उसमें हमने केस law इंक्लूड नहीं किया था, सेक्शन नंबर इंक्लूड किया था 2 क्लॉज 87। आज मैं आपको एक सेकंड, सेकंड सेट ऑफ क्वेश्चंस पे ले जाता हूं। कुछ ऐसे कंसेप्ट्स हैं law के अंदर बेटा जहां पर सेक्शन नंबर होते ही नहीं। सर ऐसे कौन से कंसेप्ट्स हैं, मैं बताता हूं आपको कंपनी law के कुछ concepts. Doctrine of ultra vires, doctrine of indoor management, doctrine of constructive notice, separate legal entity, perpetual succession, lifting of corporate veil. आप समझेंगे ये कंसेप्ट्स हैं, इनके सेक्शंस नहीं हैं। इनके ऊपर क्वेश्चन आ गया तो कैसे लिखेंगे? फिर मेरा वो सिखाया हुआ पैटर्न जहां मैंने आपको बताया कि एप्लीकेबल सेक्शन लिखें, लीगल प्रोविजंस एक्सप्लेन करें, facts of the case analysis करें, या तो एप्लीकेबल सेक्शन है ही नहीं, अब क्या किया जाए। तो इसके लिए मैं आज आपके साथ डिस्कस करूंगा एक टाइप 2 ऑफ सोल्यूशन जो जनरली उन केसेस में यूज होगा जहां पर सेक्शन नंबर है ही नहीं या है और आप भूल गए हैं। ये पैटर्न वहां भी चल जाएगा, आप उस केस में भी इस पैटर्न के थ्रू answer दे दीजिएगा, क्योंकि Foundation लेवल पे बेटा वो आपसे एक्सपेक्ट नहीं करते आप सारे सेक्शन लिखें, वो मार्क्स नहीं काटेगा आपका सेक्शन ना लिखने के। हाँ, गलत लिखोगे तो पक्का काटेगा, तो गलत मत लिखिएगा, नहीं आता तो आप सेकंड पैटर्न के थ्रू answer लिख सकते हैं। आइए इसके लिए पहले मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूं कि हम कौन सा क्वेश्चन करेंगे। आज हम क्वेश्चन लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चन 8 पढ़ा था शायद, जहां तक मुझे याद है। आज हम अगर, आज, आ, आज हम करते हैं आपके साथ क्वेश्चन नंबर, इसके लिए मैं क्वेश्चन एक स्पेसिफिकली ढूंढ के लाया हूं जहां पर आपका सेक्शन है ही नहीं उसके अंदर। क्वेश्चन 6 पर आ जाइए। क्वेश्चन 6 काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग सारे स्टूडेंट्स ने किया हुआ होता है ये question. If an assessee was a wealthy man earning huge income by way of dividend and interest. He formed three private companies and agreed with each to hold a block of investment as an agent for them. The dividend and interest income received by the companies was handed back to F as a pretended loan. तो इसमें क्या था, एक F था असेसी इनकम टैक्स के अंदर उसके उसकी कैलकुलेशन हो रही थी इनकम की, बेटा उस व्यक्ति को हम असेसी बोलते हैं जिसकी इनकम टैक्स में एक तरह से इनकम टैक्स कैलकुलेट किया जा रहा होता है, उसको हम कहते हैं कि उसकी असेसमेंट हो रही है और इसलिए उस व्यक्ति को असेसी बोलते हैं। तो एफ एक असेसी था जिसकी इनकम टैक्स कैलकुलेट किया जा रहा था, उसकी ह्यूज इनकम थी, उसका ह्यूज टैक्स बनता था। तो उसने अपने इनकम के ऊपर टैक्स बचाने के लिए क्या किया, तीन कंपनीज बनाई और अपनी जो मेजर इन्वेस्टमेंट्स थी उन तीन कंपनियों में बांट दी। अब उसकी जो उस इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर डिविडेंड था, इंटरेस्ट था, वो उन कंपनीज के पास आने लग गया और वो कंपनीज क्या करती थी, वही वाला पैसा जो इंटरेस्ट और डिविडेंड के पास उनके पास आता था वो इस मिस्टर एफ को एज लोन वापस कर दिया करती थी। तो उन्होंने आपसे क्वेश्चन क्या पूछा, the dividend interest income received by the companies was handed back to F as pretended loan. This way F divided his income into three parts in a bid to reduce tax liability. वो तीन हिस्सों में बट गई इनकम, तो ऑब्वियसली अब तीन चार अलग अलग पर्सन्स बन गए, तो सबके हाथ में टैक्सेबल वैल्यू कम होती चली गई। Decide for what purpose the companies were established, whether the legal personality of all three companies was disregarded. मैंने क्लास में बहुत डिटेल में एग्जांपल लेके डिस्कस किया था, अगर आपको याद आ रहा हो तो लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील व्हील में एक केस आता है री सर दिनशा मैनेकजी पेटिट, उसके हूबहू फैक्ट्स हैं। तो मैं जानबूझ के अब एक ऐसा क्वेश्चन लाया हूं आज जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि केस law का answer के अंदर जो डिसाइडेड केस law है उनको कैसे इंक्लूड किया जाता है, और स्पेसिफिकली ऐसे क्वेश्चन जो हूबहू किसी केस law की कॉपी हो, जो हूबहू सेम फैक्ट्स लिख रखते हो, जैसे ये है सर, सर दिनशा मैनेकजी पेटिट केस, बिल्कुल हूबहू फैक्ट्स रखता है, इसको कैसे हैंडल किया जाए। तो आइए देखते हैं इस तरह के आंसर्स कैसे लिखे जाते हैं। मैं आपको ले जा रहा हूं अपना, मैंने answer पहले ही लिख लिया ताकि थोड़ा टाइम सेव हो जाए, लिखने में काफी टाइम लग जाता है। धीरे धीरे बैठ कर सुनाऊंगा ताकि आप लोग साथ साथ नोट डाउन भी कर लें, नहीं तो वीडियो अपलोड पोस्ट करके आप नोट कर सकते हैं। ये हमारा type two of questions. Type two में हम क्या लिखेंगे, जहां हम लिखेंगे सेक्शन नंबर है ही नहीं, नो सेक्शन नंबर, उस केस के अंदर आप ये वाला यूज कर सकते हैं पैटर्न। देखें मैंने कैसे शुरू किया, जो पहला पैराग्राफ था एप्लीकेबल सेक्शन, वो पैराग्राफ मैंने हटा दिया है। क्या लिखा है मैंने, the problem given in the question relates to the concept of separate legal entity of the company and lifting of corporate veil. क्योंकि आप समझे बेटा, लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल को तब तक एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता जब तक सेपरेट लीगल एंटिटी के कंसेप्ट को एक्सप्लेन ना किया जाए। तो मैंने दो कंसेप्ट के नाम लिखे कि भैया ये सेपरेट लीगल एंटिटी और लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल के कंसेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है। ऐसे ही अगर मान लीजिए बेटा आपको कोई सेक्शन भूल जाता है, मान लीजिए प्राइवेट कंपनी से रिलेटेड कंसेप्ट पे क्वेश्चन आ जाता है, one person concept company से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाता है, तो भी आप ये लिख सकते हैं the problem given in the question relates to the concept of private company, और उसके बाद प्राइवेट कंपनी के बारे में जो नीचे कंसेप्ट है वो एक्सप्लेन कर दीजिए। सेक्शन नंबर लिखने से बच गए आप, तो इसको हैंडल किया जाता है। यहाँ तो सेक्शन नंबर है ही नहीं, तो मैंने ये वाला पैटर्न यूज किया। The problem given in the question relates to the concept of separate legal entity of the company and lifting of corporate veil.
Concept of separate legal entity. A company once incorporated, पहले मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं दोनों concept. A company once incorporated is in the eyes of law a person distinct and separate from its members and therefore it has an independent separate legal existence from its member who have constituted it. मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा, आपको मालूम है सेपरेट लीगल एंटिटी क्या होती है। अपनी भाषा में आप लिख सकते हैं कि एक बार कंपनी इनकॉर्पोरेट हो जाती है, it is, it has a separate legal existence in the eyes of law. वो एक अपने जो मेंबर्स हैं उनके, उनके, आ, वो law की नजर में अपने मेंबर से अलग मानी जाती है। वही भाषा मैंने यहाँ लिखी। यहाँ मुद्दे पे आइए कि केस कैसे इंक्लूड किया जाता है। अब आप समझेंगे बेटा तो सेपरेट लीगल एंटिटी के ऊपर तो कई सारे केस लॉज हैं। मैंने देखिए क्या लैंग्वेज यूज करी, मैंने लिखा the same has been laid down by the courts in several cases like Solomon versus Solomon and Company Limited, Lee versus Lee Air Farming and Company Limited. Basically मैंने क्या किया, मैंने कहा जी जो ये सेपरेट लीगल एंटिटी का कंसेप्ट मैंने आपको ऊपर एक्सप्लेन किया है कि कंपनी सेपरेट होती है, मेंबर सेपरेट होते हैं, ये बात कोर्ट्स ने भी कई अलग-अलग केसेस के अंदर डिसाइड की हुई है, जिनमें से कुछ के नाम ये रहे। तो लैंग्वेज क्या यूज की मैंने, the same has been laid down by the courts in several cases like Solomon versus Solomon and Company Limited, Lee versus Lee Air Farming and Company Limited. आप फिर से नोट करेंगे बेटा फैक्ट्स नहीं लिखे मैंने केस के, और केस के फैक्ट्स लिखने भी नहीं होते। कभी भी आपसे पेपर में क्वेश्चन में वो के-, केस के फैक्ट्स नहीं पूछेगा, आपको बताने भी नहीं होते हैं, आपको सिर्फ नाम याद रखने हैं, उनकी जजमेंट क्या है वो याद रखनी है। एक तरीका यह है कि जहां आप जजमेंट लिख देते हैं पहले अपनी भाषा में और फिर लिख देते हैं नीचे the same has been laid down by the courts in several cases like Solomon and versus Solomon and Company, Lee versus Lee Air Farming and Company. Second concept जो हमने यहाँ बताना था, लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल। ये हमने समझा था कंसेप्ट क्या होता है कि though a company has a separate legal entity from its members, there are certain exceptional circumstances wherein the courts disregard separate existence of the company. This concept is known as lifting of corporate veil. यानी कुछ केसेस ऐसे होते हैं जहां पर कोर्ट सेपरेट लीगल एंटिटी के कंसेप्ट को डिसरिगार्ड कर देता है, उसको हम लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल कहते हैं। कब कब करता है? When the court finds that the concept of separate legal existence or corporate veil is being misused for fraudulent and illegal activities, it may ignore or disregard the separate existence of the company and then look behind the corporate veil. जो ये पर्दा जिसको हम कॉर्पोरेट वेल बोलते हैं, जिसको आप सेपरेट लीगल एंटिटी का कंसेप्ट बोलते हैं, इसको डिसरिगार्ड करेगा और देखेगा पर्दे के पीछे to find out the persons who are under the in the control of the management of such company and hold them liable. वो अपने जो पर्सन्स एक्चुअल में कंट्रोल में है उनको ढूंढेगा और उनको लायबल ठहराएगा। मैं कंसेप्ट पे ज्यादा जोर नहीं दे रहा because I am believing कि आपको अभी, अभी तक ये लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट का कंसेप्ट तो एटलीस्ट आता होगा। अब हम आ जाएंगे सेम वही पैराग्राफ पर। तो जो आपने, आपने वहां दो पैराग्राफ लिखे थे applicable sections and legal provisions, वो मैंने यहां से हटा दिए। अब मैं सीधा किस पे आ रहा हूं, facts of the case and its analysis के ऊपर। ये पैराग्राफ हमने ऊपर उन दो पैराग्राफ की जगह हमने कंसेप्ट बता दिया, उसके बाद के दो पैराग्राफ सेम रहेंगे, facts of the case and analysis और conclusion. Facts of the case में देखिए मैंने कितने छोटे में फैक्ट्स को समराइज कर दिया। इन द इंस्टेंट केस मैंने आपको कहा था इन द गिवन केस नहीं लिखना होता, इन द अबाव केस भी नहीं लिखना होता, इन द गिवन केस फिर भी चल जाता है, इन द अबाव केस तो बिल्कुल मत लिखिएगा बिकॉज वो तब यूज होगा जहां आपका केस law ऊपर लिखा हो, यानी कि जो आपका क्वेश्चन ऊपर लिखा हो, क्वेश्चन तो ऊपर लिखा नहीं हो सकता answer शीट में, तो आप क्या लिखेंगे इन द गिवन केस या in the instant case.
Three companies were formed by Mister F purely and simply as a means of avoiding tax by splitting up his income into three different parts. मैंने कहा जी तीन कंपनी बनाई गई है और तीन कंपनियां बनाने का एकमात्र पर्पस क्या है कि टैक्स को अवॉइड किया जाए, कहीं इनकम को स्प्लिट किया जाए। अब देखें बेटा, मुझे मालूम था कि ये जो क्वेश्चन है ये स्ट्रेट फॉरवर्ड री सर दिनशा मैनेजी पेटिट के केस से आया है। देखें मैंने उस बात को लिखा कैसे, द गिवन फैक्ट्स, यानी गिवन फैक्ट्स कौन से जो आपने क्वेश्चन में दिए हैं या जो मैंने ऊपर लिखे हैं, are similar to the one decided by the court in re Sir Dinshaw Maneckji Petit. देखिए मैं कितनी कह लीजिए चालाकी से बिना फैक्ट्स बताए ये बात लिख गया कि जो बात आप लिख रहे हैं ना क्वेश्चन के अंदर, बिल्कुल हूबहू यही कहानी कहां पर थी, री सर दिनशा मैनेकजी पेटिट के अंदर। तो ये लैंग्वेज आपने यूज करनी होती है उन जगहों पर जहां आप फैक्ट्स बता बैठे होते हैं और फिर आप लिख रहे होते हैं कि यही फैक्ट्स बिल्कुल सेम इस केस के अंदर भी डिसाइड किए गए। तो मैंने क्या लिखा, the given facts are similar to the one decided by court in re Sir Dinshaw Maneckji Petit. और फिर इस केस में कोर्ट ने क्या डिसाइड किया वो बता दिया, wherein the courts disregarded the legal existence of the companies formed only for the purpose of tax evasion and clubbed and taxed the entire income in the hands of the assessee. तो मैंने जजमेंट भी बता दी। मैंने क्या बोला जी, फैक्ट्स ये हैं केस के, हूबहू फैक्ट्स री सर दिनशा मैनेकजी पेटिट के अंदर थे और वहां पर कोर्ट ने क्या किया था, सेपरेट लीगल एंटिटी के कंसेप्ट को डिसरिगार्ड किया था, बिकॉज उन्होंने पाया था कि कंपनी टैक्स इवेजन के लिए बनी है और सारी इनकम क्लब कर दी थी और टैक्स कर दी थी किसके हाथ में, असेसी के हाथ में। अब मैं आ जाऊंगा कंक्लूजन के ऊपर। कंक्लूजन, अच्छा कंक्लूजन देखें बेटा शुरू कैसे करते हैं, इंपॉर्टेंट है ये भी। In view of the above stated law, यानी कि ऊपर लिखे गए law के बेसिस पर, आधार पर, या इसको आप लिख सकते हैं in the light of above stated provisions, या in the light of above stated law, कुछ भी लिख लीजिए, या in the view of above stated law. आगे कंक्लूजन पे आ जाइए। The legal personality of three private companies, P गायब हो गया, the legal personality of three private companies formed by Mister F may be disregarded by the court. बेटा मैंने मे बी डिसरिगार्डेड क्यों लिखा, will be disregarded या शैल बी डिसरिगार्डेड क्यों नहीं लिखा, शुड बी डिसरिगार्डेड क्यों नहीं लिखा? बिकॉज आप समझेंगे बेटा, आप कोर्ट की पावर की बात कर रहे हैं यहां पर, आपको कैसे गारंटी है कि कोर्ट ये कर देगा? आप कह रहे हैं कि हाँ in the light of above provisions court ऐसा कर सकता है, क्योंकि आप समझेंगे जो लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील है ये अपने आप में एक डिस्क्रिशनरी पावर है कोर्ट की। कोर्ट चाहे तो करता है, कोर्ट ना चाहे तो नहीं करता। इसलिए मैंने वर्ड्स क्या यूज किए हैं, it may be disregarded by the courts as these have been formed only for the purpose of tax evasion. तो लैंग्वेज देखिए मैंने क्या लिखी, in view of the above stated law, या आप लिख सकते हैं in the light of above stated provisions, the legal personality of three private companies formed by Mister F may be disregarded by the courts as these have been formed only for the purpose of tax evasion. क्या क्या नहीं लिखना कंक्लूजन है बेटा? कंक्लूजन में इन माय ओपिनियन बिल्कुल नहीं लिखना, अकॉर्डिंग टू मी बिल्कुल नहीं लिखना, एज पर माय ओपिनियन बिल्कुल नहीं लिखना। ये वाले वर्ड्स बेटा आप यूज करते हैं, ये वर्ड स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है answer में। आप ये कभी नहीं बताएंगे मेरी ओपिनियन में होना चाहिए, आपकी ओपिनियन नहीं मांग रहा है एग्जामिनर। आपसे क्या कह रहा है, law के लाइट में क्या answer है वो बताइए। आप अभी उतने बड़े वकील नहीं बने कि आप लोगों की ओपिनियन मांगने बैठ गए इंस्टीट्यूट, नहीं, ये वर्ड्स मत लिख दीजिएगा पेपर में। और ज्यादातर बच्चे लिखते हैं, इसलिए मैं बार बार टोक रहा हूं। मैं जब टेस्ट लेता हूं तब भी भाषा लिखी हुई आती है, according to me, in my opinion ऐसा होना चाहिए, बिल्कुल नहीं। According to me, in my opinion, as per my opinion, ये वाले वर्ड्स नहीं जाएंगे। लैंग्वेज क्या होती है सही, in view of the above stated fact, in, in sorry, in view of the above stated law, in light of the above stated provisions, उसके आगे आप कंक्लूजन लिखिए और कंक्लूजन बिल्कुल क्लियर लिखिए। मैंने आपको पहले बताया था तीन चार लाइनों से ऊपर कंक्लूजन मत लिखिए। और कंक्लूजन में जो बात मुद्दे की है, जैसे हमारे यहाँ लिखा है it may be disregarded by the courts, इसको अंडरलाइन करिए ताकि फर्स्ट लुक के अंदर आपका कंक्लूजन पकड़ा जा सके। तो यहाँ हमने देखा बेटा, मैंने इस केस law के अंदर क्या क्या किया। टाइप टू के अंदर हमने वो वाला सिचुएशन हैंडल करी जहाँ सेक्शन नंबर ना हो। फिर मैंने आपको इसके अंदर एक सिचुएशन दिखाई जहां एक से ज्यादा केस law लिखना हो तो हम इस तरह से लिख देते हैं, सॉरी इस तरह से लिख देते हैं जो हमने सेपरेट लीगल एंटिटी में लिखा। The same has been decided by the courts in several cases like, आगे मैंने नाम लिख दिया दो तीन उसके अंदर। फिर हमने देखा कि जहां फैक्ट्स हूबहू बिल्कुल सेम हो जो क्वेश्चन दिए हैं वहां पर हम किस तरह से लिखते हैं, the given facts are similar to one decided by the court in re Sir Dinshaw Maneckji Petit, उसके बाद आप जजमेंट लिख देंगे। फिर मैंने लास्ट में आपको दिखाया कि किस तरह से कंक्लूजन लिखा जाता है। इस तरह से मैंने आपको एक टाइप टू ऑफ answer लिख के दिखाया। ये जनरली जो यूज होंगे बेटा ये वहां यूज होंगे जहां पर सेक्शन नंबर है नहीं या सेक्शन नंबर है और आपको आता नहीं है। इस तरीके से answer लिखिए, कोई तकलीफ नहीं होने वाली है। थर्ड, नेक्स्ट क्लास के अंदर मैं आपको एक और पैटर्न सिखाऊंगा जहां पर हम देखेंगे कि जहां एक से ज्यादा सेक्शन नंबर से क्वेश्चन आ जाए उनको कैसे हैंडल करते हैं। और केस law इंक्लूड करने का एक तरीका और होता है। यहां मैंने जो केस law इंक्लूड किया है वो आप देखेंगे बेटा फैक्ट्स वाले कॉलम में जाके किया है। एक तरीका और होता है जहां पर आप कंक्लूजन वाले कॉलम में भी केस law इंक्लूड कर सकते हैं, वो हम नेक्स्ट क्लास में सीखेंगे। वो एक तरह से टाइप थ्री हो जाएगा क्वेश्चंस लिखने का। अच्छा एक बात और देखें, टाइप वन में हमने सिर्फ वो क्वेश्चन पढ़ा जहां पर सेक्शन था, केस law नहीं था। क्या आप उस टाइप वन में आप केस law भी इंक्लूड करना सीख चुके हैं? बिल्कुल, वहां टाइप वैसे ही चलता रहेगा, applicable section, legal provisions, facts वाले केस जब एक्सप्लेन कर रहे होंगे, अगर वहां कोई केस law भी है तो आप केस law मेंशन कर दीजिए वहां पर, वहां केस law इंक्लूड करना भी सीख गए। और फिर आप conclusion in the light of above stated provisions लिख के कंक्लूजन दे दीजिए उसका। यहां मैंने आपको सिखाया केस law हमने इंक्लूड करने सीख लिए, बाय चांस यहाँ क्वेश्चन में सेक्शन नंबर नहीं था तो आपको बिना सेक्शन नंबर वाला answer लिखना भी आ गया और कंक्लूजन लिखना आ गया।
थर्ड में मैं आपको कल जो अगली क्लास दूंगा मैं आपको, उसमें मैं क्या बताऊंगा आपको कि एक से ज्यादा सेक्शन कैसे इंक्लूड किया जाता है और केस स्टडी को किस तरह से कंक्लूजन के अंदर भी इंक्लूड किया जा सकता है। वो वाला पैटर्न भी कहीं कहीं फॉलो किया जा सकता है जहां जो फैक्ट्स होते हैं वो लगभग मैचिंग नहीं होते हैं, लेकिन आपको पता होता है इस कंसेप्ट से रिलेटिंग ये वाला केस है, तो आप ये नहीं लिख सकते the given facts are similar, तो आप उस फैक्ट्स के बेसिस पे पहले answer दे देते हैं और लास्ट में आप बता देते हैं कि ऐसा मिलता जुलता एक केस और भी है, तो आप कंक्लूजन में हैंडल करते हैं। वो मैं नेक्स्ट क्लास में कराऊंगा कि उस तरह से उस तरह के आंसर्स को कैसे हैंडल किया जाता है। ब्रॉडली इन तीन तरह के answer लिखने के बाद आप मेजोरिटी आंसर्स लिख पाएंगे। बाकी over a period of time जैसे हम बाकी एक्ट्स करेंगे वहां मुझे और तरह का क्वेश्चन मिलेगा तो उस तरह के answer का सोल्यूशन भी मैं आपको देता चला जाऊंगा। तो नेक्स्ट क्लास में हम वो पढ़ेंगे जहां पर एक से ज्यादा सेक्शन इंक्लूड करना है। इसके अलावा मैं आपको अपने question bank में से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं कंपनी law के वो मार्क करा दूंगा। वैसे उसमें अराउंड thirty seven thirty eight question हैं, सारे इंपॉर्टेंट है, कोई खास नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूंगा कौन कौन से सबसे ज्यादा पूछे गए हैं। सबसे ज्यादा क्वेश्चन उसके अंदर कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के हैं, उसके बाद हम कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के ऊपर आ जाएंगे तो वो हम करेंगे। प्लस मैंने आपको थ्योरी क्वेश्चंस हैंडल कैसे करने हैं वो भी बताने हैं, तो वो भी मैं आपको नेक्स्ट क्लास के अंदर हैंडल कराऊंगा कि थ्योरी क्वेश्चंस को कैसे हैंडल किया जाए। जनरली बच्चे का डाउट होता है कि जो आपके लेंथ है वो क्वेश्चंस की चेंज की जा सकती है कि नहीं, किस तरह के क्वेश्चंस ऐसे हैं जहां लेंथ चेंज की जा सकती है, किस तरह के क्वेश्चन ऐसे हैं जहां लेंथ चेंज नहीं की जा सकती है, आपको पूरा का पूरा लिखने का ही पड़ेगा। तो वो सारी बातें नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। फिलहाल हमारे पास दो सेट ऑफ टाइप का answer आ चुके हैं, एक ऐसा जहां पर हमने परफेक्ट सेक्शन के साथ लिखना सीखा, सेकंड आज जो मैंने आपको बताया जहां पर सेक्शन इंक्लूड नहीं किया जाता। तो आज के लिए इतना ही। किसी तरह की कोई ओपिनियन हो, किसी तरह की कोई आपकी डाउट हो, किसी तरह का कोई सजेशन हो, कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आई हो, वीडियो अगर यूजफुल लगी हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करेगा, वीडियो को लाइक दीजिएगा। और किसी तरह की कोई प्रॉब्लम हो तो व्हाट्सएप नंबर मैंने आप लोगों को दे रखा है, व्हाट्सएप नंबर पे आप डाउट डाल सकते हैं। तो यही ये था आज की वीडियो, I think beneficial लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और अच्छे कंसेप्ट्स के साथ जो आप law के answer लिखते समय यूज कर सकते हैं। Till then thank you very much, take care of yourself.